Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ, आप इसे Breakfast recipe कह सकते हैं, लंच डिनर भी कह सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे सेव पनीर पराठा। बहुत टेस्टी बनता है, सिंपल है, इजी है और नया टेस्ट है। ट्राई ज़रूर करना। तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने लिया है 300 ग्राम पनीर। इसे ना आपका ये जो थिक वाला रहता है ना, इसमें कद्दूकस करना है। इससे ना पनीर खिला खिला रहता है, मैश नहीं होता है। तो यहाँ पर हमने पनीर को पूरा कद्दूकस कर लिया है। इसमें मसाले ऐड करेंगे तो लाल मिर्च पाउडर, साथ में इसमें जाएगा धनिया पाउडर और चाट मसाला, साथ में काली मिर्च पाउडर और गरम मसाला। यहाँ पर जितना आप पनीर की फिलिंग बनाए ना, उसी हिसाब से मसाले ऐड करना। नमक जाएगा स्वाद अनुसार। और ये हरी मिर्च दो ली है हमने बारीक कट की हुई, साथ में हरा धनिया। ये हमने लिए हैं बीकानेरी सेव या हल्दीराम, किसी ब्रांड का आप ये जो भुजिया नमकीन आता है ना, वो ले सकते हैं। ये हमने लिया है चिली फ्लेक्स, ऑप्शनल है, वरना आप रेड चिली पाउडर थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। अब आपको इसे इस तरीके से मिक्स करना है कि ये पनीर ना टूटना नहीं चाहिए। तो आपने इसको हाथ से मिक्स करना इस तरीके से, ताकि ये ना खिला खिला रहे। मैंने इसमें जितने भी मसाले ऐड किए हैं ना, उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप देख सकते हैं। और रेगुलर स्पून से वो मैंने सभी आधा आधा स्पून लिया है। तो ये फिलिंग तैयार हो गई है। आप आटा लगा लेते हैं, गेहूं का आटा लिया है, नमक डाल दिया है। और रेगुलर में जैसे आप रोटी परांठे का आटा लगाते हैं वैसे ही आपको लगाना है। स्टफ़ परांठे के लिए जो आप आटा लगाते हैं ना, वो रेगुलर से हल्का सा सॉफ्ट रहता है ताकि फिलिंग बाहर ना निकले। तो यहाँ पर ये हमने डो लगा कर तैयार कर दिया है। इस पर आप हल्का सा ऑयल का या घी का हाथ इस तरीके से लगा देना ताकि ऊपर से ड्राई ना हो। और फिर आप इसको रख देना पाँच सात मिनट के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाएगा। तो हम इसे ढककर रख देते हैं। पाँच से सात मिनट बाद वापस से आपको इसे हल्का सा नीट करना है और बस इसमें से हम पेड़ा बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए, जब आप स्टफ पराठा बनाते हैं, वैसे आप पर डिपेंड करता है, आपको थोड़ा किसी को रहता है ना ज़्यादा फिलिंग वाले पराठे पसंद आते हैं, तो मैं उस तरीके से बना रही हूँ। बाकी आपको जैसा पसंद है ना वैसा बनाइए। देखिए, भरने का तरीका ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा इस तरीके से सूखा आटा इस पर लगा देना ताकि ये हाथों पर चिपके ना। और आप ना इसको बेलन से बेलने की बजाय फिर इसमें फिलिंग भरें, उसकी जगह आप इसी तरीके से हाथों से इसको थोड़ा सा इस तरीके से कर लेना, बीच में हल्का सा ये थिक रहता है। और फिर आप इसमें फिलिंग भरेंगे ना, उसके दो फ़ायदे रहते हैं। एक तो पराठा हंड्रेड एंड वन परसेंट फूलेगा और दूसरा, जो भी आप इसमें फिलिंग भरेंगे ना, वो एक जैसी रहेगी। मतलब ऐसा नहीं होता, कई बार क्या होता है ना, बीच में आटा रह जाता है, किनारे पर फिलिंग रहती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप किसी भी चीज़ के स्टफ़ पराठे बनाओ ना, ये चीज़, ये भरने का तरीका हमेशा ध्यान रखना। और बस आपको इसे अच्छे से बंद कर देना है। हमने इसमें फिलिंग अच्छे से भरी है, तो आपको यदि कम पसंद है तो फिर आप कम इसमें फिलिंग भरना, आटा भी कम लेना अगर आपको पतले स्टफ़ पराठे पसंद है तो। ये हो गया है। अब इसको हम बेल कर तैयार करेंगे। सूखा आटा डस्ट कर लेना ज़रूरत के हिसाब से और इसको बेल कर तैयार करेंगे, क्योंकि ये स्टफ़ पराठा हैवी वाला है ना, तो थोड़ा सा ये थिक बनेगा। और बेलते वक्त अगर मान लीजिए हल्का सा इसमें से पनीर निकले ना, तब भी ये हंड्रेड परसेंट फूलेगा। मैं आपको खुद ये भी दिखाऊंगी भरने के तरीके से। बाकी फिलिंग एक जैसी रहेगी। ये देखिए, अब इसे तवे पर डाल देते हैं। और यहाँ पर आप चाहें तो ऑयल का, घी का, बटर का, जिसमें भी आपको परांठे बनाने हैं बना सकते हैं। और जैसे परांठे सेकते हैं वैसे ही आप इसको सेक लेना। ये देखिए, जबकि इसमें ये हरी मिर्च दिख रही है, पनीर भी दिख रहा है ऊपर से ही, फिर भी ये फूलेगा। तो बस ध्यान रखिएगा किसी भी स्टफ़ परांठे को बनाते वक्त कैसे आपको उसे भरना है, किस तरीके से आपको उसे बनाना है, एकदम परफेक्ट फूले फूले पराठे बनेंगे। तो यहाँ पर दोनों ही साइड से हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। पराठे का ना टेस्ट अच्छा आता है, थोड़ा अलग आता है, क्योंकि हमने पनीर के साथ में सेव ऐड किया है, उसका भी अपना टेस्ट होता है। इसी तरीके से हम और भी पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे और साथ में हम इसे सर्व करेंगे इस तरीके से कट करके। तो आज मैंने छोले बनाए थे तो उसके साथ में मैंने इसको सर्व कर दिया है। बाकी आप इसे दही के साथ में, अचार के साथ में, चटनी के साथ में खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो ये पनीर सेव पराठा आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसे लंच बॉक्स में बना सकते हैं, घर पर Breakfast में बना सकते हैं, पर ट्राई ज़रूर करना। तो यहाँ पर ये तैयार है हमारा स्टफ़ सेव पनीर पराठा। आप और भी नए नए पराठे की रेसिपीज़ जो भी देखना चाहते हो ना, वो कमेंट करके बता सकते हैं। तो आप भी इस पराठे को अपने घर पर बनाइए, खिलाइए, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.